नमस्कार, आप देख रहे हैं NEWS NETWORK TODAY. मैं जावेद अंसारी, मैं मौजूद हूं इस समय। किसी जमाने में रीवा की राजनीति यहीं से संचालित होती थी। जी हां, मैं बात कर रहा हूं पूर्व विधानसभा अध्यक्ष स्वर्गीय श्रीनिवास तिवारी जी की। 17 सितंबर हर साल उनको याद किया जाता था, इस साल भी उनको याद करने की रूपरेखा यहां पर बनाई गई है। हमारे साथ इस समय बात करने के लिए मौजूद हैं, जैसा कि आप अपने टीवी स्क्रीन पर भी देख पा रहे होंगे, अरुणा तिवारी जी हैं, जिन्होंने पिछला चुनाव सिरमौर से लड़ा था। साथ ही बबीता साकेत जी हैं, विद्यापति पटेल जी हैं। तीन के तीनों लोग महत्वपूर्ण राजनीतिक जगह पर रह चुके हैं। आज बात इन्हीं से, 17 सितंबर को क्या कुछ इस बार नया कुछ खास होने वाला है, जरा ये बताइए।
17 सितंबर को हम लोग एक सामाजिक विचारधारा के साथ आगे बढ़ना चाहते हैं, क्योंकि बाबा जी हमारे समाजवादी पार्टी से पहले थे, बहुत शुरुआती दौर पे उन्होंने समाजवादी पार्टी से ही शुरू किया था। उन्हीं की इसी विचारधारा को आगे बढ़ाते हुए जो गरीब तबके के लोग हैं, गरीब तबके की महिलाएं हैं, अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति वर्ग की महिलाएं हैं, उनके लिए सिलाई मशीन का वितरण कराना चाहते हैं।
सिलाई मशीन का वितरण उन महिलाओं के लिए जिनके पास काम हुनर तो है लेकिन मशीन नहीं है, रोजी रोटी के इंतजाम का इस बार 17 सितंबर को कुछ इस तरीके की तैयारी की जा रही है। ये बताइए, ये आयोजन जब होगा तो किस तरीके की महिलाओं को कहां से इकट्ठा करेंगी आप?
रीवा जिले के आठों विधानसभा से हर वर्ग की महिलाओं को बुलाया जाएगा, लेकिन इस वर्ग की महिलाओं को जो दलित वर्ग से हैं, निम्न तबके की हैं, गरीब वर्ग की हैं, अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति वर्ग की हैं, उनको ज़्यादा महत्व दिया जाएगा, उन वर्ग के लोगों को ज़्यादा बुलाया जाएगा।
उनको बुलाया जाएगा, उन महिलाओं को जिनको रोजगार की सबसे ज्यादा जरूरत है। हमारे साथ यहाँ पर बातचीत करने के लिए विद्यावती जी भी हैं, पूर्व विधायक हैं, कांग्रेस की वरिष्ठ नेता हैं। ये बताइए, महिलाओं को लेकर इस बार 17 सितंबर को जिस तरीके से आप लोग की तैयारी चल रही है, उस तरीके से क्या आपको लगता है कि कितनी महिलाओं को आप इकट्ठा कर लेंगी?
देखिए, महिलाएं इकट्ठा करने का हम लोग प्रयास करेंगे। महिलाएं तो बहुत हैं, खास तौर से जिस वर्ग की बात हम लोग कर रहे हैं और इन्हीं वर्गों के उत्थान के लिए श्रीनिवास तिवारी जी का, पंडित श्रीनिवास तिवारी जी का पूरा जीवन समर्पित रहा है और उन्हीं के संघर्षों को देखते हुए हम लोग पहले भले ही दूसरे दल में थे, लेकिन उसी संघर्ष को आगे बढ़ाते हुए हम लोग भी ये काम किया करते थे।
अभी चूँकि अभी आज अरुणा जी ने हम सब लोगों को याद किया है, इनके पास जैसे आप लोग जानते हैं कि अभी विपरीत परिस्थिति है, भाई विवेक तिवारी जी का अभी अभी देहांत हुआ है, तो इस स्थिति में ये नहीं थी, लेकिन मैं इनके हिम्मत को सलाम करती हूँ कि इन्होंने इतनी बड़ी हिम्मत करके और उस परंपरा को आगे बढ़ाने का काम किया है जो अनवरत इसी घर से, इन्हीं के दरवाजे से दादा के न रहते हुए होता रहा है।
जी जी जी,
तो इस बार अभी थोड़ा सूक्ष्म कार्यक्रम है, बहुत ज़्यादा बृहद नहीं है, क्योंकि अभी वो परिस्थिति नहीं है।
सूक्ष्म नहीं है लेकिन बेहतर कार्यक्रम किया जा रहा है, काफी बेहतर। आप क्या कहेंगे?
हम अरुणा जी को सबसे पहले सलाम करना चाहते हैं। जो आपकी सोच है अनुसूचित जात जनजाति, जो सबसे लाइन के पीछे लाइन पे खड़े हुए व्यक्ति और महिलाओं के बारे में जो आपकी सोच है वो बहुत ही अच्छी सोच है। और जो महिला 17 सितंबर को दादा के जन्मदिन पर आएंगी, निश्चित ही वो जाके क्षेत्र में दादा का नाम रोशन करेगी, हमारे पार्टी के विचारधारा को बढ़ाएंगी और सबसे महत्वपूर्ण यह है कि उनको रोजगार मिलेगा।
उनको रोजगार मिलेगा। पहली बार महिलाओं को लेकर जिस तरीके से आयोजन की रूपरेखा कांग्रेस पार्टी ने बनाई गई है, इतना तो दावे से कहा जा सकता है कि उन कुछ महिलाओं को जरूर रोजगार उपलब्ध हो जाएगा जो आज तक रोजगार की तलाश में इधर उधर भटक रही थी, उनको रोजगार नहीं मिल रहा था। अगर उनके हाथ में हुनर है और उनको हुनर को अपने इस्तेमाल करने के लिए सिलाई मशीन भी उपलब्ध करा दी गई तो वो अपने आप में एक बड़ा कारनामा होगा।